कि अधिए एक सारस जखनी हालत में आरिफ को मिला और आरिफ ने उसकी मरहमपक्ति की उसको पानी पिलाया खाना खेलाया आरिफ ने ठीक काम किया अच्छा काम किया मैं इसमें कोई को नहीं है और आरिफ ने उसे कुछी ने अपने पास रखा जब वह ठीक हो गया तो आरिफ कोई करना चाहिए था या तो उसे किसी चलिया की जए वो बनी होई है बर्ड सेंचरी उसमें छोड़ देते हैं या बंदगा को सूचित कर देते हैं कि आरिफ मेरे पास ऐसे आ गया और मैं इसे देना चाहता हूं कि सारस हमारा प्रदेश का पक्षी है और उसका एक सम्मान है प्रदेश का प्रमुख पक्षी है और उसको घरों में कैद नहीं रखा जा सकता उसको कोई पाल नहीं सकता उसके लिए उसे जहां और सारफ रहते हैं या जहां और तुनिया रहते हैं वहीं उसको रहना है और दिना पर्मिशन के उसका कह नहीं भी रहना सही नहीं है इसलिए वहां ते ले आए गए और आज की तारीश में वह कानपुर के इंक्यूबिशन सेंटर में है लेकि मैंने बताया जो बात है मिलकुर साफ इतने आरो कि क्या बात रही वह बर्ड है जो है इस्टेट बर्ड है उसका अपना सम्मान है उसका अपना एक हैविटेट होता है उसको रहने का होता है और एनिमल जो है